diwali interesting facts in Hindi. एक, दिवाली हिंदू कैलेंडर के कार्तिक माह के पंद्रहवें दिन मनाई जाती है। हिंदू धर्म भारत का एक प्रमुख धर्म है और इसे दुनिया का सबसे पुराना धर्म माना जाता है। दो, इस त्योहार को 800 मिलियन से अधिक लोग अलग अलग तरीकों से मनाते हैं। थ्री, यह धन और समृद्धि की देवी लक्ष्मी के सम्मान में मनाया जाता है। चार, यह त्योहार भगवान राम और सीता के वनवास के चौदह वर्ष पूरे होने के बाद लौटने का भी प्रतीक है। पांच, दीपावली शब्द का हिंदी अर्थ दीपों की पंक्ति, दिया। छह, दिवाली का त्योहार अंधकार पर प्रकाश की जीत का प्रतीक है। सेवन, यह भारत का सबसे प्रसिद्ध, सबसे बड़ा और उज्जवल त्योहार है। आठ, इसे पांच दिनों के लिए मनाया जाता है। नौ, जिस रात को दिवाली मनाई जाती है उसी रात जैनी लोग महाभारत के अनुसार मोक्ष प्राप्ति के लिए रोशनी का त्योहार मनाते हैं। टेन, दिवाली मनाने के लिए लोगों के घरों और आसपास तेल और प्रकाश दिए लैंप का उपयोग उच्च मात्रा में किया जाता है। इलेवन, यह उत्सव उस प्रकाश की याद दिलाता है जो अयोध्या के जंगल से भगवान राम और उनकी पत्नी सीता को लाने के लिए किया गया था। ट्वेल्व, दिवाली के दिए घरों को चमकाते हैं, आतिशबाजी आसमान को रोशन करती है और रंगोली घरों को सजाती है। ये सब लोग देवी लक्ष्मी को आकर्षित करने के लिए करते हैं। थर्टीन, दिवाली के दौरान इस्तेमाल किए जाने वाले दिए मिट्टी के होते हैं, हालांकि अब प्लास्टिक और धातु के दिए उपलब्ध है। इन दियों को घी और तेल से भरा जाता है और कपास की बाती का उपयोग किया जाता है। पूरी रात दिए जलते हैं। फोर्टीन, सिख भी दिवाली मनाते हैं क्योंकि यह उनके गुरु हरगोबिंद साहब और भारत के बांदाज अन्य राजाओं और राजकुमारियों की रिहाई का प्रतीक है, जिन्हें मुगल सम्राट शाहजहां द्वारा बंदी बनाया गया था। फिफ्टीन, दिवाली नए साल में प्रवेश करने से पहले सफाई करने, घरों को बेदाग बनाने की परंपरा बन गई है। सिक्सटीन, यह त्योहार सर्दियों की शुरुआत का भी संकेत है। सेवनटीन, दुनिया भर में और विशेष रूप से भारत में हिंदू उपहारों का आदान प्रदान, नए कपड़े पहन के, भोजन तैयार करके यह त्योहार मनाते हैं। एटीन, इस दिन भगवान गणेश और देवी लक्ष्मी की मूर्तियों को प्रार्थनाओं और अनुष्ठानों के लिए कंधे से कंधा मिलाकर रखा जाता है। भगवान गणेश की पूजा सबसे पहले मां लक्ष्मी के द्वारा की जाती है। नाइनटीन, भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी के विवाह के सम्मान में भी दिवाली मनाई जाती है। ट्वेंटी, यह त्योहार दानव नरका के ऊपर भगवान कृष्ण की विजय का प्रतीक भी है।